सोशल मीडिया स्टार समीर स्टायलो एक बार फिर चर्चा में है, लेकिन इस बार समीर स्टायलो की चर्चा उनके ही एक वीडियो को लेकर पुलिस के बीच हो रही है। बीच सड़क में कार की छत पर खड़े होकर वीडियो बनाने के बाद पुलिस ने समीर स्टायलो का वाहन जब्त किया, जिसके बाद अब समीर स्टायलो ने सोशल मीडिया के जरिए ही पुलिस प्रशासन से माफी मांगते हुए पछतावा जताया है, जिसमें वो नागरिकों से भी इस तरह की हरकत न करने का अनुरोध कर रहे हैं। आपको बता दें कि चार दिन पहले स्टाइलो ने ऑटोमोटिव चौक पर अपनी गाड़ी रुकवाई। गाड़ी की छत पर खड़े होकर वीडियो बनाया और पार्टी पॉपर भी उड़ाया। ये वीडियो उसने अपने इंस्टाग्राम पर भी डाल दिया। ये वीडियो पुलिस के हाथों लगा। सीपी अमितेश कुमार ने तुरंत उसके खिलाफ मामला दर्ज कर वाहन जब्त करने के आदेश दिए। स्टाइलो के खिलाफ कपिल नगर थाने में विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया। पुलिस ने उसकी कार भी जब्त कर ली।
दूसरे प्रकरण में एक सोशल मीडिया पे एक ऑब्जेक्शनेबल फोर व्हीलर पे एक व्यक्ति कुछ अपने स्टंट्स करता हुआ दिख रहा है। उसमें भी इसी प्रकार से हमें सोशल मीडिया पे पेट्रोलिंग के दरमियान ये वीडियो सामने आया था। उसमें भी हमने गुना दाखिल किया है और गुना दाखिल करके उसके विरुद्ध भी कार्रवाई की जा रही है। उसकी गाड़ियाँ वगैरह भी जब्त की गई है।
अब इसके बाद समीर स्टायलो ने सोशल मीडिया के जरिए ही पुलिस प्रशासन से माफी मांगी है और नागरिकों से अनुरोध किया है कि वे भी ट्रैफिक रूल्स का पालन करें।
तो क्या बोलते हैं nagpur की पब्लिक। सो ये गाइस, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाकर अपनी स्टोरी पर शेयर किया था, जिसमें मैं अपनी कार के रूफ पे चढ़ के पार्टी पॉपर फोड़ा था। तो उस वीडियो को हमारे nagpur पुलिस ने एक्शन लिया है, मुझ पर एक्शन लिया है, जिस वजह से मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मुझे नहीं पता था कि ट्रैफिक रूल्स के खिलाफ है और कानूनी तौर पर जुर्म है। तो मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ हमारे सिटी के सारे पुलिस डिपार्टमेंट से, हमारे शहर के सीपी सर अमितेश कुमार जी से। और मैंने जो किया है वो कृपया करके आप ना करें, क्योंकि मुझे बच्चे बूढ़े सब देखते हैं, बच्चे मुझे देख के सीखते हैं। तो आज मैंने किया है वो कल बच्चे भी करेंगे। सो, मैं नहीं चाहता कि मैं उन्हें कुछ गलत चीज़ सिखाऊं। तो मेरी वजह से अगर आप किसी को परेशानी हुई होंगी तो आई एम सो सॉरी, दोबारा कभी ऐसा नहीं होगा। We must obey the law and follow the traffic rules too. Thank you for supporting nagpur police and जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र। हाँ मेरी जान।
INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।